हेलो फ्रेंड्स, आज हम जानेंगे jharkhand TET ka form आप kaise bhareंगे। जैसा कि Jharkhand TET में आप सेकेंड पेपर अर्थात जूनियर लेवल के लिए कैसे फॉर्म भर पाएंगे, आज जानने वाले हैं जूनियर लेवल का फॉर्म जो Jharkhand TET के लिए आप लोग स्टेप बाय स्टेप कैसे भर पाएंगे। सबसे पहले आपको करना रजिस्ट्रेशन, जैसे यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ रजिस्ट्रेशन now, रजिस्टर नाउ पे क्लिक करेंगे हम यहाँ पर। इस पर क्लिक करने के बाद में अगला स्टेप खुल करके आएगा, जहाँ से आप देखेंगे लिखा हुआ है कि Jharkhand TET 2024 एडवर्टीज नंबर इसका दिया गया है और लिखा Jharkhand TET examination regular 2000 regulation 2024। यहाँ पर हमें क्लिक करना है, हमको यहाँ पर जो चेक बॉक्स दिया है इस पर क्लिक करना है कि I have read and understood all the terms and condition, मैंने सभी नियम और शर्तें पढ़ ली और समझ ली। इस पर क्लिक करेंगे आप, सबमिट पर क्लिक करेंगे। जैसे आप सबमिट पर क्लिक करते हैं इसका अगला स्टेप खुल करके आता है। यहाँ पर आपको मांगी गई डिटेल्स को भरनी है, जैसे कि कह रहा है अभ्यर्थी का नाम, पिता का नाम, माता का नाम, यहाँ पर आपको भरना है। यहाँ अपनी जन्म तिथि भरनी है। फिर वर्ग, किस कैटेगरी वर्ग में आप आते हैं, आपकी कैटेगरी क्या है, जैसा कि देख सकते हैं इसमें दिया है बैकवर्ड क्लास यहाँ पर दिया गया है अनेक्सचर 2 के तहत, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन में है आप, जनरल कास्ट में हैं, तो जो भी आपके ऊपर लागू होता है उसे आप यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। दिव्यांग अगर आप हैं, दिव्यांग श्रेणी में आते हैं तो आपको यहाँ पर करना है दिव्यांग की श्रेणी चुनना है कि किस प्रकार के आप दिव्यांग हैं। जैसा कि इसमें दिया गया है कि आप लोकोमोटर डिसेबिलिटी हैं या विजुअल डिसेबिलिटी हैं, हियरिंग डिसेबिलिटी हैं, तो जो भी आपके ऊपर लागू होता है उसे आप यहाँ सेलेक्ट करेंगे। अगर आपकी जो डिसेबिलिटी इसमें नहीं दी गई है अदर से, तो यहाँ अदर डिसेबिलिटी आप कर देंगे। लिंक पर क्लिक करना है, मेल फीमेल ट्रांसजेंडर जो भी लागू होता है आप उसे सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर फिर दिया गया है धर्म, रिलीजन आपका क्या है, अपने धर्म को आप सेलेक्ट करेंगे जो भी आपका धर्म है। और राष्ट्रीयता इंडियन यहाँ ऑलरेडी आपको भरा मिल जाएगा। फिर आपको यहाँ भरना है अपनी आधार संख्या और फिर भरना है मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी यहाँ पर भरनी है। फिर स्क्रॉल डाउन करना है, यहाँ पर आप देखेंगे आपका पता यहाँ मांग रहा है, अपना एड्रेस आपको भरना है, जैसे लिखा हुआ है कि निवास, अस्थायी निवास आपका क्या है, राज्य क्या आपका है, आप झारखंड से हैं या झारखंड के बाहर से हैं, जिला आपका क्या है उसे आप सेलेक्ट करेंगे। एड्रेस आपको यहाँ भरना है फर्स्ट वन और यहाँ पर सेकंड दिया गया है। पिन कोड आपको भरना है, आपका पत्राचार पता और अस्थायी पता दोनों सेम है, तो इस चेक बॉक्स को आपको एक्टिव करना होगा। फिर यहाँ से आपको एक पासवर्ड क्रिएट करना है, पासवर्ड यहाँ दिया गया और कंफर्म पासवर्ड दोनों में सेम पासवर्ड आपको यहाँ पर फिल करना है। और इस कैप्चा को यहाँ पर आपको भरना है, जिसे लिखा है टू प्लस सेवन, यहाँ पर नाइन भरना है और उसके बाद सबमिट पर क्लिक कर देना है। इस तरीके से मांगी गई डिटेल्स आपको भरनी है। अगर आप झारखंड के बाहर से हैं, मान लिया आप उत्तर प्रदेश से भरना चाहते हैं, तो आपको यहाँ सेलेक्ट करना है आउट ऑफ झारखंड, कि आप झारखंड से बाहर हैं। अगर आप झारखंड के ही निवासी हैं तो आप झारखंड सेलेक्ट करेंगे। आउट ऑफ झारखंड, यहाँ से अन्य राज्य जो भी आप मान लिया यूपी से हैं, बिहार, दिल्ली, कहीं भी किसी प्रदेश से हैं, तो उसे आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। फिर यहाँ पर अपना जो है प्रदेश सेलेक्ट करना है, फिर जिला सेलेक्ट करना है और एड्रेस भरना है। और उसके बाद आपको यहाँ पर एक पासवर्ड क्रिएट कर लेना है, यहाँ पर कैप्चा फिल करना है और उसके बाद आपको सबमिट पर क्लिक करना है। जैसे सबमिट पर क्लिक करेंगे इसका अगला स्टेप खुल करके आ जाएगा।
यहाँ से देखेंगे कि आपके द्वारा भरी गई डिटेल्स यहाँ शो कर रही हैं। जो भी आपने जानकारियाँ यहाँ पर दी हैं उसे आप एक बार चेक कर लें। अगर कोई गलती हो तो उसे सुधारने का मौका यहाँ मिलेगा। एडिट माई रजिस्ट्रेशन डाटा पर आप क्लिक करेंगे, यहाँ से आप एडिट कर पाएंगे। और उसके बाद फिर सारी डिटेल्स को वेरीफाई करना है कि हमारे द्वारा भरी गई डिटेल्स यहाँ पर सही हैं, चाहे वो हमारा नाम हो, पिता का नाम, माता का नाम, email ID, date of birth यहाँ पर। उसके बाद I agree कर लेना है और फिर यहाँ भी आपको डिक्लेरेशन I agree करना है और फिर यहाँ से final submit and send OTP पर क्लिक करना है और सेव एंड लॉक करेंगे। आप देखेंगे आपके मोबाइल पर जो है एक ओटीपी पहुंच जाएगा, उसे आपको यहाँ पर भरना है और ओटीपी देने के बाद में आपको यहाँ से सबमिट रजिस्ट्रेशन फॉर्म पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ से हम ओटीपी देने के बाद सबमिट रजिस्ट्रेशन फॉर्म पर क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं बताएगा सक्सेस, सक्सेसफुली सबमिटेड। यहाँ से हम ओके पर क्लिक करेंगे। जैसे ओके करते हैं इसका अगला स्टेप खुल करके आएगा। यहाँ से आप देख पाएंगे कि आपके द्वारा भरी गई डिटेल्स यहाँ शो कर रही हैं और यहाँ पर आपका एप्लीकेशन नंबर अलॉट हो चुका है। अब आपको क्लिक करना है प्रोसीड टू एप्लीकेशन फॉर्म, इस पर हमें क्लिक करना है। अब यहाँ पर मांग रहा है सबसे पहले ऊपर लिखा हुआ लैंग्वेज वन, आपको लैंग्वेज वन में सेलेक्ट करना है। जो भी आपको लैंग्वेज यहाँ पर फिल करनी है, हिंदी या इंग्लिश, इसे आप सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद लैंग्वेज टू में आपको एक भाषा सेलेक्ट करनी है। सेकेंड भाषा आपको क्या लेना है, इंग्लिश लेना है या संस्कृत लेना है, उर्दू लेना है, जो भी आपको लेना है यहाँ पर आप उसे सेलेक्ट करेंगे। फिर यहाँ पर लिखा हुआ है कि please choose carefully the level for which you want to apply, kindly choose option three. यहाँ पर बताया गया both level first and level second if you want the examinations. तो यहाँ पर आप प्राइमरी लेवल के लिए अगर करना चाहते हैं तो प्राइमरी सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर लेवल वन दिया गया है। अगर आप जूनियर के लिए लेना चाहते हैं तो आप लेवल सेकंड को सेलेक्ट करेंगे। जैसे प्राइमरी पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर लिख कर आ रहा है कि जैसा कि आप लेवल वन कक्षा एक पाँच का चयन कर रहे हैं, आप लेवल कक्षा छः आठ के लिए उपस्थित नहीं हो पाएंगे। यदि आप लेवल एक और लेवल टू दोनों के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो इस पॉपअप को बंद करें और विकल्प चुनें। नंबर तीन, दोनों लेवल वन और टू यहाँ पर दिया गया है, बोथ दिया है। मान लिया कि आप बीएड कैंडिडेट हैं, आपने बीएड क्वालिफाई किया है और आप जूनियर के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आप लेवल टू पर क्लिक करेंगे। लेवल टू पर क्लिक करने के बाद आपको फिर से ही पॉपअप वैल्यू यहाँ पर बताएगा कि जैसा कि आप लेवल टू कक्षा छः और आठ का चयन कर रहे हैं, आप लेवल एक कक्षा वन फाइव के लिए उपस्थित नहीं हो पाएंगे। यदि आप लेवल वन और लेवल टू दोनों के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो इस पॉपअप को बंद करें और विकल्प चुने थ्री नंबर यहाँ पर दिया गया है। तो हमें जूनियर लेवल का भरना है। इसमें दिया गया है टीचर टाइप, तो आप मैथमेटिक्स या साइंस, जैसे मान लिया आपने ग्रेजुएशन में साइंस ग्रुप से पास किया है और उसके बाद आपने बीएड किया है, तो आपके लिए यहाँ पर दिया गया है मैथमेटिक्स एंड साइंस ग्रुप से आप यहाँ अप्लाई करेंगे। फिर सोशल स्टडीज टीचर उन सभी छात्र छात्राओं के लिए है जिन्होंने अपनी ग्रेजुएशन की पढ़ाई जो है वो आर्ट वर्ग में किया है तो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। इसके बाद में यहाँ पर दिया गया है कंपलसरी सब्जेक्ट, तो कंपलसरी सब्जेक्ट आप देखेंगे ये ऑटोमेटिक यहाँ पर आ जाएगा और उसके बाद में सोशल स्टडीज़, सोशल स्टडीज़ यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। फिर यहाँ से आप देखेंगे नीचे लिखा हुआ है click on red button to choose, इस पर आपको क्लिक करना है और अपनी शैक्षिक योग्यता को सेलेक्ट करना है। यहाँ से आप देखेंगे लिखा हुआ है कि नंबर एक पे स्नातक अथवा इसके समकक्ष और प्रारंभिक शिक्षा शास्त्र में द्विवार्षिक डिप्लोमा चाहे जिस किसी नाम से जाना जाता हो, यहाँ पर दिया गया है। नंबर टू पे दिया गया है न्यूनतम 50 प्रतिशत अंकों के साथ स्नातक या इसके समकक्ष या स्नातकोत्तर एवं शिक्षा शास्त्र में स्नातक बीएड जो दिनांक उनतीस सात दो हज़ार ग्यारह के बाद स्नातक अथवा समतुल्य प्रशिक्षण पाठ्यक्रम में नामांकित हुए हों, यहाँ पर दिया गया है। तो अगर ये आपके ऊपर ये लागू होता तो आप इसे सेलेक्ट करेंगे। फिर दिया गया है नंबर तीन पर कि न्यूनतम 45 प्रतिशत अंकों के साथ स्नातक या उसके समकक्ष एवं शिक्षा शास्त्र में स्नातक बीएड अथवा समतुल्य प्रशिक्षण पाठ्यक्रम जो इस संबंध में समय समय पर जारी किए गए राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद मान्यता मानदंड तथा क्रियाविधि विनियमों के अनुसार प्राप्त किया गया हो, जो दिनांक उनतीस सात दो हज़ार ग्यारह के पूर्व स्नातक अथवा समतुल्य प्रशिक्षण पाठ्यक्रम में नामांकित हुए हैं। फिर दिया गया है न्यूनतम यहाँ पर 50 प्रतिशत अंकों के साथ उच्चतर माध्यमिक या उसके समकक्ष एवं चार वर्षीय प्रारंभिक शिक्षा शास्त्र में स्नातक बीएलएड आपने किया हो। फिर दिया गया यहाँ पर न्यूनतम 50 प्रतिशत अंकों के साथ उच्चतर माध्यमिक या उसके समकक्ष एवं चार वर्षीय बीए, बीएससी, बीएससी एड यहाँ पर दिया गया है या बीएड यहाँ पर बीएससी एड आपने किया है। तो यहाँ पर तमाम सारी डिग्रियों के नाम दिए गए हैं। अगर आपने इसमें जो भी किया है बीएड इसमें सेलेक्ट करना है आपको, जैसा कि नंबर टू पे दिया गया है। अगर आपने ग्रेजुएशन के बाद बीएड किया, जूनियर लेवल में भरना चाहते हैं तो आपके लिए नंबर टू लागू होता है, जैसा कि न्यूनतम 50 प्रतिशत अंकों के साथ में स्नातक किया हो। ये लागू हुआ था कि बीएड करने के लिए आपके पास ग्रेजुएशन में मिनिमम 50 प्रतिशत अंक होने चाहिए। तो यहाँ पर आपको नंबर टू सेलेक्ट करना है। नंबर टू सेलेक्ट करने के बाद में आपको यहाँ सबमिट पर क्लिक करना है। जैसे आप सबमिट करेंगे नीचे यहाँ पर डिटेल्स आ जाएगी। फिर यहाँ आप देखेंगे लिखा हुआ है कि एग्जामिनेशन सेंटर फर्स्ट चॉइस, पहली चॉइस आपकी क्या रहेगी। आप किसी भी राज्य से आवेदन करेंगे लेकिन आपको एग्जाम जो है झारखंड में ही देना होगा। झारखंड के डिस्ट्रिक्ट को ही आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा। यहाँ से देखेंगे तमाम सारे दिए गए हैं जिले जहाँ पर परीक्षा केंद्र बनाए जाएंगे, इसे आपको सेलेक्ट करना है और सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद में इसका अगला स्टेप खुल करके आएगा, जहाँ से आपको मांगे गई डिटेल्स भरनी है। यहाँ हमें ओके पर क्लिक कर देना है। ये देखेंगे यहाँ पर आ गया। अब आपको यहाँ पर भरना अपना जो है क्वालिफिकेशन डिटेल्स यहाँ भरनी है। क्वालिफिकेशन डिटेल्स में आप देखेंगे लिखा हुआ है कि पहले लिखा है नंबर एक पे यहाँ पर बोर्ड सेकेंडरी के लिए भरना है, फिर इंटरमीडिएट की डिटेल्स भरना है और फिर यहाँ पर ग्रेजुएशन की डिटेल्स भरनी है।
फिर इसी के ठीक नीचे दिया गया है पोस्ट ग्रेजुएशन। अगर आपने मान लिया कि बीएड किया है और बीएड में आपके ग्रेजुएशन पचास प्रतिशत अंक नहीं आपने पोस्ट ग्रेजुएशन के साथ किया तो आपको डिटेल्स यहाँ पर भरनी है। अगर आपके पास में पोस्ट ग्रेजुएशन नहीं है तो भरने कोई आवश्यकता नहीं होती है। जहाँ पर रेड मार्क दिए होते हैं यहाँ पर ये भरना अनिवार्य होता है, बाकी भरना अनिवार्य नहीं है, तो आपको ग्रेजुएशन तक डिटेल्स भरनी है। फिर यहाँ पर इसी तरीके से बताया गया है कि जो लिखा है बीएड की डिटेल्स आपको यहाँ पर भरनी है, इंस्टीट्यूट का नाम भरना है, किस यूनिवर्सिटी से आपने किया है, सब्जेक्ट इसका एग्जामिनेशन जिसे दिया गया है ऑलरेडी यहाँ भरा हुआ है, सेशन आपका क्या रहा है, फुल मार्क्स यहाँ भरने हैं, ऑब्टेनेड मार्क्स, परसेंटेज और ईयर ऑफ पासिंग, इन डिटेल्स को आपको भरना है। यहाँ से आपको सारी डिटेल्स भरनी है जो भी सेकेंडरी में आपको प्राप्त अंक हुए, इसे लिखा यहाँ पर फुल मार्क्स सीजीपीए, यहाँ पर आपको भरना है आपका पूर्णांक क्या रहा है। अगर आप सीबीएसई बोर्ड से हैं तो सीजीपीए आपको भरना है। यहाँ लिखा है ऑब्टेनेड मार्क्स है सीजीपीए, प्राप्तांक आपको भरने हैं और उसके बाद में इसका जो परसेंटेज होगा वो ऑटोमेटिक कैलकुलेट हो जाएगा। किस वर्ष आपने पास किया है इसे आपको भरना है। सेम इसी प्रकार से आपको इंटरमीडिएट की डिटेल्स भरनी है और ग्रेजुएशन की भरनी है। जैसे आप अगर झारखंड से हैं तो झारखंड यहाँ पर यूनिवर्सिटी इन झारखंड, आपने झारखंड की किसी भी यूनिवर्सिटी से अगर ग्रेजुएशन किया तो उसे आप सेलेक्ट करेंगे। अगर आप झारखंड से बाहर से हैं तो यूनिवर्सिटी यहाँ पर लिखा हुआ है आउटसाइड झारखंड, झारखंड के बाहर से। फिर उसके बाद यहाँ पर आपको इंस्टीट्यूट का नाम लिखना है। आपने बीएड जो किया है किस इंस्टीट्यूट से किया है, उसकी यूनिवर्सिटी क्या रही है, सब्जेक्ट आल यहाँ ऑलरेडी भरे रहेंगे, सेशन क्या रहा है, सत्र क्या रहा है। जैसे ये जो है दो वर्ष का कोर्स आपका है तो 2020 और 22 हमने भरा है दो वर्षों के लिए यहाँ पर। फिर यहाँ फुल मार्क्स दिया गया है, अर्थात यहाँ आपको पूर्णांक भरना है और ऑब्टेनेड में प्राप्तांक भरना है। परसेंटेज अपने आप कैलकुलेट हो जाएगा, किस वर्ष आपने फाइनल किया उसे आपको भरना है और फिर उसके बाद हमें सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करना है। जैसे ही सेव एंड नेक्स्ट आप करेंगे सक्सेस यहाँ पर लिख कर आ जाएगा, सक्सेसफुली सेव्ड। आपको यहाँ पर ओके पर क्लिक करना है। फिर यहाँ से दिया गया फोटो और सिग्नेचर, आपको यहाँ फोटो और साइन अपलोड करना है जो कि 10 से 40 केबी के बीच में होना चाहिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है कि फोटोग्राफ का साइज 10 से 40 केबी और सिग्नेचर का भी साइज 10 से 40 केबी यहाँ पर बताया गया है। अपलोड करेंगे और save and preview application form पर क्लिक करेंगे। डॉक्यूमेंट्स अपलोड होने के बाद में इस प्रकार से इंटरफेस खुल करके आएगा, जहां से मांग रहा है फीस, रजिस्ट्रेशन फीस पेमेंट, यहाँ पर डाउनलोड फील्ड एप्लीकेशन फॉर्म। तो जब आपने फॉर्म भरा उसे आप यहाँ से डाउनलोड कर लेंगे, इस पर क्लिक करेंगे तो पीडीएफ फाइल में जो है आपका एप्लीकेशन डाउनलोड हो जाएगा, जिससे आप यहाँ से आसानी से सेव करके प्रिंट कर सकते हैं। फीस पेमेंट के लिए लिखा है पे रजिस्ट्रेशन फीस, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं इसका अगला स्टेप खुल करके आएगा, जहां से आप देखेंगे कि फीस पेमेंट के लिए कुछ यहाँ पर लिंक आपको प्रोवाइड कराए जाएंगे, जिनकी मदद से आप फीस पेमेंट कर पाएंगे।
यहाँ लिखा हुआ है फीस का माध्यम कि फीस आप क्रेडिट कार्ड से करना चाहते हैं, debit card, net banking, UPI, wallet या N E F T, R T G S करना चाहते हैं या इंटरनेशनल कार्ड आपके पास में है। मान लिया आप यूपीआई करना चाहते हैं, यूपीआई पर क्लिक करेंगे। जैसे आप यूपीआई पर क्लिक करते हैं तो यहाँ से आपको यूपीआई की डिटेल्स मांगेगा, यूपीआई डिटेल्स भरनी है। उसके बाद आपको वेरीफाई करना है, फिर पे नाउ पे क्लिक करना है। जैसे आप पे नाउ पे क्लिक करेंगे तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन से वेरीफाई करके पेमेंट कर लेना है। इस प्रकार से आप लोग स्टेप बाय स्टेप घर बैठे अपना फॉर्म जैसा कि jharkhand TET का भर सकते हैं, चाहे आप झारखंड के निवासी हों या किसी अन्य राज्य के निवासी हों। आप अगर झारखंड से हैं तब भी अप्लाई कर सकते हैं। अगर कोई बाहर से कोई कैंडिडेट अप्लाई करना चाहता है, कोई इच्छुक है अगर, तो आप jharkhand TET में आवेदन कर सकते हैं और फॉर्म अपना सबमिट कर सकते हैं। ये था आज का वीडियो जिसमें आपने सीखा कि jharkhand TET ka form kaise bharein। स्टेप बाय स्टेप आपने अगर कोई कमियां रह गई हो तो कमेंट में अपनी राय ज़रूर दें। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।